मैं तो अड़ापना पगवांत मान तो अड़ी अपनी सरकार आमाधी पार्टी दी सरकार ने एक मिन्ने देविच एन्ने ज्यादा काम कीते ने कि शैद इतिहास देविच इस तो पहला किसी सरकार ने ना कीते हों जमें के एंटी कोर्प्शन हेल्प लाइन नंबर जारी किता है बिना रिश्वतों लोग का दे कम हों लगपे जदों भी एलेक्षन होंदी है तो सारीयाँ पार्टीयाँ वादे कर दियाने तो बाद विच जो बादे पोल लेजान दियाने श्री अरविंद केजरिवाल जी तो मैं उन में पंजाबी आनों देन लगयां कि एक जुलाई 2-2 जी हां एकathon जुलाई 2-2 बाई 2 पंजाब दे हर परवार नो 200 हिर प्राम जने कि 300 जुनाइज एक मीन नहीं दिफरी विजली मिलोगी ते दों मीन ने दा 600 हिंट हो गया जेड़े SC परवार ने, BC परवार ने, BPL परवार ने, जा Freedom Fighter ने, उन्हानु पहला 200 जुनिट जेड़ा ओ फ्री मिल दे सी, हुन उन्हानु भी 300 जुनिट पर मंथ बिजली मिलूगी, जे हो दो मीन यादे बेचे 600 तो उपर बिजली इस्तेमाल का देने, फर्ज कर लो, 604 जुनिट उन्हान फिल बिजली इस्तेमाल होगी, जा 600 पनताली जुनिट इस्तेमाल होगी, ता उन्हानु सिर्फ चाली जा पनताली 600 तो उपर जिनने भी ने, उन्हान घगा दे बेल देना पोगा, ति बाकि जिड़े Sardya Purde Parwar ने, उन्हान जु बेंती में करना, 600 इस्तिमाल करने गी ता फिर पूरा बिला हुआ एक होर बहुत बड़ी खुश खबरी है जिनना परवारां कोड़ दो किलो बार दा लोड है बिजली दा उनना सारे परवारां दा कती दिसंबर दो जार इकी तक दा पुराना सारा बकाया बेल जिड है उपंजाब सरकार माफ कर कई था में वहां फ्लाहें जारी है ने उनाज कोई सच नी जडी किसाना नूँ खेती वास्ते बिजली मिल दिये सबसीडी ओ बिलकुल ओसे तरह जारी रहोगी ते जडी कमर्शिल ते उध्योविक इंडस्ट्रियल ते कमर्शिल जडी बिजली इस्तिमाल हों दिया ओधे र पंजाब नूँ अग्या ओनाले प्विक वारे जोज नामाने उधे बिचेहे है कि असी दो तिन साल लां दे वेच्च पंजाब नूँ हर पिंड नूँ हर कस्वे नूँ चौवी कांटे बिजली दे मांगे ते सब्तों बद सस्ती बिजली पामे हो इंडस्ट्रियल होवे पामे कमर्शियल होवे पामे करेलू होवे ओहो पूरे देश देविस सब्तों बद सस्ती बिजली जडी है ओपंजाब चोगी इनूँ असी जल्दी लगू कर देंगे श्री अरविंद केजरीवाल जडी सरकार ने दिली दे विच बिजली जडी है ओफ्री करके दिखाई है एसे करके असी उन्न कोड सलावी लई है और साड़ा पंजाब नू रंगला पंजाब नोण दा इकोई मंतर है कि जित्थों भी चंगी चीज सान नू सिक्खर नू मिले असी उत्य अफ्सर भी पे जांगे आप भी जांगे साड़े प्रतिनी दी जांगे ताके असी पंजाब नू दुबारा पंजाब नोण देविच ओच चंगीयां स्कीमा पंजाब देविच भी लागू कर सकी है बिजली दे फ्री हो नड हरेक परवार देविच बचत होगी पैसे आंदी बचत होगी ओ पैसे जड़े बचे ने उनना नड तुसी अपने बच्चे आंदी पड़ा है इसी फेर एक वरी तो अट नड वादा कर देया के आउन आले पंच सालां चासी एक एक वादा पूरा करांगे असी पहलना बने वंगू अपनियां कर निपर दे अपनियां जेबा निपर दे असी पैसा बचा के लोकान ये जेबांच पॉना है जो कि आसी वादा कीता सी सुमय एक वरी फेर एक दसना चौना एक जुलाईतों तिनसो जुनिट विजली पार मंत ओए जड़ी ये मौफत मिलूगी ते छेसो जुनिट दो मीन दा हूगा ते बाकी सारी जड़ी एदा विस्थार है ओन आले दिनाजतानों मिल जूगा ते असी सारे मिलके तो आटे सा यो गनाडप पंजाब नू दुबारा आपको सबको नमस्कार सबको मेरा प्रणाम और पंजाब के मुक्ष मंतरी भगवन्त मांद साहब ने एक शानदार एलान किया है जैसे दिलनी में बिजली मिलती है, फ्री बिजली मिलती ऐसे एक जुलाई से पंजाब में भी पंजाब के लोगों को तीन सो इनिट फ्री मिजली मिलने चालू होगी है कि पंजाब के लोग इतने खुश हैं इतने खुश हैं, सुब एसे जब से मानसाब ने एलान किया है मेरे पास इतने फोन आ चुके हैं लोगों के कि लोगों को यकीन नी हो रहा था, जब हमने आँ गारंटी दी थी चुनाव का दवरान की पिजली फ्री करेंगे सारी पार्टीं कहते थी एरे खजाना खाली कह लिये और इस फो नीश कना जोट बोल रहाए लेकन देखे मुने करके दिखा लिया हम Got苦料र करते थे की हम जो कहते हैं वह करते हैं तो हमने एक ही महीना होए ठाधमी पारटी की Elijah सरकार ने अपना पहला वादा पूरा कर दिया और मैं आपको यकीन दिला रहा हूं कि हम एक-एक करके अपने सारे वादे पूरे करेंगे ये पार्टियां पूरी तरह से पंजाब को लूट के जा चुकी हैं खजाना बिलकुल खाली था लेकिन मैंने कहा था कि नियत की जरूरत है अच्छी नियत की जरूरत है इमानदारी की जरूरत है मैं बार बार कहता था कि यहाम आदमी पार्टी इमानदार है, कट्टर इमानदार है, मान साथ इमानदार है, कट्टर इमानदार है, हम इमानदार सरकार देंगे और देखो एक ही महीने के अंदर हमने पाई पाई करके पैसा बचा के आपके लिए पहला इतना अच्छा एलान कर दिया हम पैसे नहीं खाते हम भ्रष्टाचार नहीं करते जब नई नई सरकार बनी पंजाब में यह जितने माफिया थे बड़े जितने बड़े बड़े जिन जो लूट रहे थे पंजाब को इन सब लोगों ने अप्रोच करना चालू किया मेर को मान साब को हमारे मंत्रियों को हमार के यहां, क्या system चलता है, किस को देना होता है, कैसे देना होता है, क्या करना होता है, सब को आमने कहा इमानदारी से काम करो, यह तो जेल भेज देंगे. सारे, सब ठीक हो गया और देखो एक महीने के अंदर ही इतना पैसा आ गया कि आपकी वीजिल की तो सारे वादे पूरे करेंगे मुझे बेहत खुशी है कि इतनी जयादा Dz utilizz अब लोगों को इस महग्य की जमाने में थोड़ी सी सहूलियद मिलेगी जब उनको फ्री वीजुली मिलने चालू होगी तो लोग अपने घर में बच्चों के लिए अपने लिए और कुछ उनको उनके पर खर्च करने के लिए कुछ पैसा बच पाएगा लिए तो जितनी भी आजकल पॉलिसीज बन रही है दूसरी सरकार होगी हर चीछ से महंगाई महंगाई होती जा रही है लोगों को यकीन नहीं हो रहा कि राजनीती के अंदर ऐसा भी हो सकता है कि चुनाव में जो वादे किये जाएं वो वादे पूरे होते हैं आज तक 75 साल में राजनीती में चुनाव के पहले जितने वादे किये गए कोई वादा किसी पार्टी ने पूरा ने किया कभी कोई वा सच्चे हैं हम कटर इमानदार हैं हम देश-भक्त हैं हम पढ़े लिखे लोग हैं कि हम जो कहते हैं वो हमारे भरोसा रखना हम लोगों पर विश्वास रखना मैं को यह समझ नहीं आ शारकी में मुझे तो लगा था अज सुबह जब मान साब ने एलान किया कि सारे विड़ी ताली में जाएंगे मान acceptance को बदाई देंगे मान हैं एकूस ततना विपक्षी पार्टी यह इतना विपक्षी पार्टी नहीं किन फ़ोड और रही है कि व Twin फॉन कर यह निए नीच आत इस सिस्टम को बदलने जा रही है, इस ब्रश्ट सिस्टम को बदलने जा रही है, कल हम रहे ना रहे हैं, लेकिन ये विवस्था ठीक होने चाहिए, आगे कोई भी आए, लेकिन कोई भी ब्रश्टा चार उसके बाद ना कर पाए, हम इस सिस्टम को बदल रहे हैं, ये विपक् को नहीं है क्योंकि हम देश के लिए काम कर रहे हैं हम आपके लिए काम कर देश के लिए